नमस्कार मैं हूँ आपके साथ नम्रता सुबुही खान ये नाम तो आपने सुना ही होगा नाम से भले ही सुबुही मुस्लिम हो लेकिन हिंदुत्व की विचारधारा को वो जिस तरह से आगे बढ़ाती है उनकी चर्चा देश के साथ साथ विदेशों में भी होती है यूपी की सीम योगी आधितनाथ तक उनकी तारीफ कर चुके हैं पेशे से वरिष्ट अधिवक्ता और सोशल अक्टिविस्ट के तौर पर काम करने वाली सुबुही खान अक्सर मुस्लिमों को ही हिंदुत्व का पार्ट पढ़ाती हुई नजर आती है इतना ही नहीं खुद को सनातनी मुसलिम बताने वाली सुबुही डंके की चोट पर खुद को प्राउड हिंदु भी कहती है सुबुही का आक्रामक अंदाज अक्सर कुछ कटरपंतियों को चुबता है लहाजा उनके एजेंडे पर फिट ना बैठने वाली सुबुही को कई बार विरोध का सामना भी करना पड़ता है हलाकि विरोध से ज्यादा तादात उनके चाहने वालो की है तबी तो सुबुही को सोशल मीडिया पर कई लाख लोग फॉलो करते हैं और उनके अच्छी खासी फैन फॉलोईंग है अब सोशल मीडिया पर सुबुही की दो तस्वीरे बहुत तेजी से वाइरल हो रही है हालाकि ये तस्वीर हाल फिलाल की नहीं है बलकि साल 2020 की है इन तस्वीरों में सुबुही ने मांग में सिंदूर लगा रखा है सिर पर पलू रखा हुआ है इसी के साथ सुबुही नमसकार करते हुई नजर आ रही है तस्वीरों के साथ सुबुही ने लिखा तस्वीरों पर सोशल मीडिया यूजर भी अलग अलग प्रतिक्रिया दे रही है जैसे उर्मी से नाम की यूजर ने लिखा एक और यूजर ने लिखा मैं आपको और आपके विचारों को प्रणाम करता हूँ मैं हर इंसान को आपके मांगदर्शक का अनुरोध करता हूँ आप जैसी नेगदिल और सत्यता को बेधरक बोलने और साजा करने वाली महिला पहुत कम है हमारे भारत में लेकिन आप जैसे लोग इतिहास है जैश्रीरा सुभूही खान की इन तस्वीरों के साथ-साथ एक और तस्वीर सोशल मीडिया पर चर्चा का विशे बनी हुई है इस तस्वीर में सुभूही ने खाने की प्लेट दिखाई है जिसमें चावल और सबजी दिख रही है इसी के साथ सुबुई ने कैप्शन में लिखा इतना ही नहीं इस तस्वीर के जरीए उन्होंने ये भी बताने की कोशिश की है कि जानवरों को हानी नहीं पहुँचानी चाहिए सुबुई का इट्वीट ऐसे वक्त में आया है जब देश में बकरीद को लेकर मुसल्मान व्यस्त हैं आपको बता दें कुछ वक्त पहले सुबुई खान उस वक्त चर्चा में आयी थी जब नैशनल टेलिविजन पर डिबेट के दौरान उन्होंने इसलामी का तरपंती शोयब जमाई की जम कर पिटाई की थी दरसल 72 हूरों पर गहराये विवात को लेकर चैनल पर डिबेट चल रही थी इसी दौरान शोयब में सुबुई को लेकर ऐसी गलत टिपणी की की वो भड़क गई उसके बाद सब के सामने सुबुई ने शोयब की बख्या उधेर दी सुबुई ने शोयब को फटकारते हुए कहा था चल निकल यहां से तेरे बाप को भी मारूगी सुबुई खान के बारे में आपको बता दें कि वो यूपी के मेरिट से तालुक रखती है सुबुई के दिवंगत दादा जिया अल्ला खान मेरिट में डियस पी थे सुबुई अपने शेत्र में अच्छा काम कर रही है और इसी के साथ साथ हिंदुत्व की विचार धारा को भी आगे बढ़ा रही है बेरहाल सुबुई से जुड़ी इस खबर पर आपकर क्या कहना है आप उनके संसकारों को लेकर क्या राय रखते हैं कमेंच करके ज़रूर बता